Hello coders and welcome back to Coding Sarathi. In this video we will see LeetCode problem jump game. तो यहाँ पर हमें एक इंटीजर एरे गिवन है जिसकी हर एक पोजीशन वैल्यू रिप्रेजेंट करती है मैक्सिमम जंप। तो यहाँ पर वैल्यू है टू, यानी कि हम मैक्सिमम टू जंप्स ले सकते हैं। हम वन जंप भी ले सकते हैं, वन टू जंप भी ले सकते हैं। अगर मैं थर्ड इंडेक्स पे हूँ तो थर्ड इंडेक्स से मैं ले सकता हूँ वन जंप, टू जंप और मैं ले सकता हूँ थ्री जंप। तो मुझे इस क्वेश्चन में फर्स्ट वाले जीरोथ इंडेक्स से पहुँचना है अपने लास्ट वाले इंडेक्स पे, लास्ट वाली वैल्यू पे, जो कि होगा मेरा फाइनल इंडेक्स। अगर मैं पहुँच पाता हूँ फर्स्ट जीरोथ इंडेक्स से अपने लास्ट वाले इंडेक्स पे तो मुझे रिटर्न करना है ट्रू, अदरवाइज मुझे रिटर्न कर देना है फॉल्स। यहाँ पर मेरे पास वैल्यू है टू, यानी कि मैं मैक्सिमम टू जंप ले सकता हूँ, तो मैं मैक्सिमम टू ही जंप ले लेता हूँ, वन एंड टू। मैं पहुंच गया सेकंड इंडेक्स पे। सेकंड इंडेक्स में मैं ले सकता हूँ वन जंप, तो वन जंप लेके मैं पहुंच गया थर्ड इंडेक्स पे। थर्ड इंडेक्स पे मैं ले सकता हूँ वन जंप, तो मैं पहुंच गया अपने फाइनल इंडेक्स पे। और अगर मैं फाइनल इंडेक्स पे पहुंच जाता हूँ तो मेरे को रिटर्न करना है ट्रू। अगर मैं नहीं पहुंच पा रहा तो मेरे को रिटर्न करना है फॉल्स। इस क्वेश्चन को हम कुछ स्टेयर केस के फॉर्म में भी विजुअलाइज कर सकते हैं। अगर मेरा एरे है थ्री टू वन ज़ीरो फोर, तो मैं इसको स्टेयर केस की फॉर्म में लिख देता हूँ और यहाँ से फर्स्ट वाले स्टेयर से यहाँ पे वैल्यू है थ्री, तो मैं यहाँ से वन जंप लेके इधर पहुँच जाऊँगा। अगर मेरे को टू जंप लेनी है तो मैं यहाँ पहुँच जाऊँगा, और अगर मेरे को थ्री जंप लेनी है तो वन टू एंड थ्री मैं यहाँ पे पहुँच जाऊँगा। ठीक है, तो यहाँ से मैं ले लेता हूँ थ्री जंप, तो वन टू एंड थ्री जंप मैं ले मैंने ली और यहाँ पर वैल्यू है ज़ीरो, यानी कि आप आगे जंप नहीं ले सकते, तो आप फाइनल पे नहीं पहुँच पा रहे। तो चलिए एक बार मैं टू जंप लेके देख लेता हूँ। यहाँ से मैंने थ्री जंप ली थी तो मैं टू ले लेता हूँ, one and two. Two jump लेने के बाद अब मेरे पास मैक्सिमम जंप कितनी आती है, वन, तो मैं वन अगर जंप लेता हूँ यहाँ से तो मैं फिर से ज़ीरो पे पहुँचूंगा और आगे मैं जा नहीं सकता क्योंकि मेरे पास ज़ीरो जंप है यहाँ पे। तो थ्री से अगर मैं वन जंप लेता हूँ तो मैं टू पे पहुँचता हूँ, टू से अगर टू जंप लेंगे तो भी ज़ीरो पे जाएंगे, टू से अगर मैं वन जंप लेता हूँ तो यहाँ पे पहुँचूंगा और यहाँ से फिर मैं वन जंप लेके यहीं पहुँच जाऊंगा, यानी कि there is no way to reach this final index. तो इस केस में हमें रिटर्न करना है फॉल्स, क्योंकि मैं फाइनल इंडेक्स पे पहुंच ही नहीं पा रहा। अब इस क्वेश्चन को हमें सॉल्व कैसे करना है, तो इस क्वेश्चन को सॉल्व करने का सबसे इजी तरीका है रिकर्जन।
रिकर्जन के थ्रू आप एक्सप्लोर करिए अपने ऑल पॉसिबल पाथ फर्स्ट वाले इंडेक्स को लेट करके, उसके बाद उसे हम मेमोवाइज कर सकते हैं स्पेस और टाइम कॉम्प्लेक्सिटी रिड्यूस करने के लिए, और डीपी में फाइनल उसको कन्वर्ट कर सकते हैं। एक ये तरीका रहेगा। इस पर एक नेक्स्ट वीडियो हम बनाएंगे और इस वीडियो में हम देखने वाले हैं इसका greedy मेथड। तो greedy मेथड के लिए मेरे पास एक मैंने एरे ले लिया है, इसके ऊपर हम देखेंगे। तो हम इसको स्टार्टिंग से ना जाके हम लेट करेंगे कि मैं हूँ फाइनल पोजीशन पे, क्योंकि अल्टीमेटली तो मुझे फाइनल पे ही पहुँचना है। मेरा गोल क्या है, मेरे को फाइनल पे रीच करना है, ठीक है। तो मैं फाइनल पे रीच करना, तो मुझे फाइनल पे रीच करना है, तो मैं इसको मान लेता हूँ इनिशियली मैं फाइनल पे हूँ। अब मुझे यहाँ से चेक करना है कि इसकी पीछे वाले इंडेक्स, साथ वाले इंडेक्स से मैं अपने फाइनल इंडेक्स पे पहुँच पा रहा हूँ। तो मुझे ऐसे चेक करते हुए पीछे जाना है। तो मैं यहाँ पे आ जाता हूँ, क्या मैं आठवें इंडेक्स से पहुँच पा रहा हूँ यहाँ पे? हाँ, मैं पहुँच पा रहा हूँ। तो क्या मैं ये कह सकता हूँ अगर कोई इंडेक्स पीछे वाला मुझे इस वाले इंडेक्स पे पहुँचा दे तो आगे तो मैं चले ही जाऊँगा, क्योंकि यहाँ से अभी ये देखा ना हमने कि यहाँ से एक जंप लेके हम फाइनल पे पहुँच जाएंगे। तो कोई पीछे वाला इंडेक्स मुझे अगर इस वाले इंडेक्स पे पहुंचा दे, आठवें इंडेक्स पे पहुंचा दे, तो आठवें के बाद तो मैं फाइनल पहुंच ही जाऊंगा। तो अब मेरा गोल क्या बन जाता है, मेरी फिनिश लाइन ही चेंज हो जाती है कि अब मुझे पीछे, अब मुझे फाइनल नहीं देखना, अब मुझे देखना है ये आठवें इंडेक्स पे, क्योंकि आठवें से तो मैं फाइनल पे पहुंच ही जाऊंगा। अब मुझे देखना है कोई आठवें इंडेक्स तक मुझे पहुंचा सकता है क्या पीछे वाला इंडेक्स। तो यहाँ से मैं सात से चेक करता हूँ, क्या सात मुझे पहुंचा देगा आठवें इंडेक्स पे? नहीं पहुंचा सकता, क्योंकि इसकी वैल्यू जीरो है, जीरो जंप है हमारे पास। तो चलिए कोई बात नहीं, आगे बढ़ते हैं। छठे इंडेक्स पे चेक करते हैं, छठा इंडेक्स मुझे पहुंचा सकता है आठवें पे? नहीं पहुंचा सकता, वैल्यू जीरो है। फिफ्थ इंडेक्स पे चेक करते हैं, फिफ्थ इंडेक्स पहुंचा सकता है? फिफ्थ इंडेक्स तो मुझे यहीं पे पहुंचाएगा, सिक्स पे। यहाँ पे एक ही जंप मैं ले सकता हूँ और जीरो पे पहुंच जाऊंगा, तो नहीं पहुंच पा रहा। क्या मैं फोर्थ इंडेक्स से पहुंच सकता हूँ? फोर्थ इंडेक्स मुझे टू जंप लेके जाएगा, वन एंड टू, फिर मैं जीरो पे फंस जाऊंगा, मैं आठवें पे पहुंच नहीं रहा। तो क्या मैं थर्ड इंडेक्स से पहुंचूंगा? थर्ड इंडेक्स पे मेरी वैल्यू क्या है, फोर है, तो मैं फोर से चेक कर लेता हूँ, one two three and four. मैं अभी भी नहीं पहुंच रहा, मेरे को इस वाले इंडेक्स पे रीच करना है, मैं नहीं पहुंच पा रहा। अब मैं सेकेंड इंडेक्स से देख लेता हूँ, यहाँ पे मेरी वैल्यू कितनी है, सिक्स। तो क्या मैं सिक्स की मदद से सिक्स जंप लेके one two three four five and six, क्या मैं पहुंच पा रहा हूँ अपने गोल पे? हाँ, मैं पहुंच पा रहा हूँ, क्योंकि अगर मैं यहाँ से क्योंकि अगर मैं सिक्स इंडेक्स से, क्योंकि अगर मैं सिक्स इंडेक्स से यहाँ तक पहुँच गया तो यहाँ के बाद तो हमने पहले ही निकाल लिया ना पाथ, हमारे पास है फाइनल तक जाने का। तो अब मेरा जो फाइनल गोल बन जाता है वो बन जाता है सिक्स तक पहुँचना, क्योंकि सिक्स तक अगर मैं पहुँच गया तो सिक्स के बाद मैं आगे वन पे पहुँच जाऊँगा और वन के बाद मैं फोर तक पहुँच ही जाऊँगा। तो अब मैं, अब मुझे सिर्फ इस सिक्स तक जो सेकंड इंडेक्स है वहाँ तक देखना है कि मैं पहुँच पा रहा हूँ या नहीं पहुँच पा रहा। तो इसके जस्ट नेक्स्ट वाले इंडेक्स से हम चेक करते हैं क्या मैं इस तक पहुँच सकता हूँ सिक्स तक। हाँ, तो मैं वन जंप लूंगा और इस सिक्स तक पहुँच जाऊंगा। तो मेरा फ्लैग चेंज हो जाता है अब इस वाले इंडेक्स पे। अब क्या मैं फर्स्ट वाले इंडेक्स पे पहुंच सकता हूँ जीरो से? तो जीरो से मैं वन जंप लूंगा और इस तक पहुंच रहा हूँ, तो हाँ मैं पहुंच सकता हूँ। तो अब मेरा फ्लैग चेंज हो जाएगा जीरो पे, और जीरो पे तो मैं ऑलरेडी खड़ा हूँ, इनिशियल पोजीशन तो मेरी जीरो ही है ना। अगर मैं जीरो पोजीशन पे पहुंचा, और मेरे फ्लैग का मतलब क्या है कि अगर मैं इस वाली पोजीशन पे हूं तो यहाँ से मैं, मैंने ऑलरेडी पाथ एक्सप्लोर किया है कि मैं फाइनल तक तो पहुंच ही जाऊंगा। मेरा फ्लैग ही यहाँ पे आ गया, इसका मतलब ये है कि मैं इस वाले इंडेक्स पे आ जाता हूँ तो मैं फाइनल पे पहुंच जाऊंगा। तो बस यही हमें एक्सप्लोर करना था, क्या मैं जीरो इंडेक्स से लास्ट पे पहुंचूंगा? तो इस केस में हाँ मैं बिल्कुल पहुंच सकता हूँ, क्योंकि अगर मैं फर्स्ट जीरो इंडेक्स पे आ गया तो मैं फाइनल पे भी पहुंचूंगा ही, ठीक है। तो यहाँ पे एक और चीज़ इसमें देख लेते हैं, अगर यहाँ पे होता सेवन सेकंड वाले इंडेक्स पे, यहाँ पे सिक्स है ना, तो अगर ये सिक्स की जगह पे सिक्स की जगह पे सेवन होता तो मुझे तो रीच करना था आठवें इंडेक्स पे, तो मैं यहाँ से कितने लेता, one two three four five six, और ये होता सेवन, तो क्या मैं आठवें इंडेक्स पे पहुंच पा रहा था? अगर ये सात होता तो मैं तो एक इंडेक्स आगे निकल रहा हूँ ना, क्या मैं आठवें इंडेक्स पे पहुंच पाता? तो आंसर है हाँ मैं पहुंच पाता। क्यों पहुंच पाता? क्योंकि सेवन का मतलब है एट मैक्स सेवन, यानी कि आप सिक्स भी ले सकते हैं, फाइव भी ले सकते हैं, फोर भी ले सकते हैं, थ्री भी ले सकते हैं, टू और वन, ऐसे इन जंप में से कोई भी जंप ले सकते हैं। तो यहाँ पर जो वैल्यू होगी बस उस वैल्यू को मुझे मेरे फाइनल इंडेक्स तक पहुंचाना है, या उससे ज़्यादा भी होगी तो भी मैं अपने फाइनल इंडेक्स पे पहुंच ही जाऊंगा, ठीक है। तो ये थी हमारी अप्रोच। तो इस अप्रोच को हम कोड में देखते हैं। कोड में करने के लिए हमने क्या किया था, एक फिनिश लाइन ली थी। ये जो हमारा फ्लैग दिख रहा है आपको, ये क्या है, हमारा एक फिनिश लाइन है। यहाँ पे मैंने ले लिया एक क्या, फिनिश लाइन।
और फिनिश लाइन हमारी किससे इनिशियलाइज हो जाएगी? एन माइनस वन से। एन मान लो टोटल एरे का साइज है और हमने स्टार्ट किया था चेक करना कहाँ से, लास्ट सेकेंड एलिमेंट से। तो हम हमने यहाँ से चेक करना स्टार्ट किया था और चेक करते हुए हम कहाँ तक चले गए थे, all the way up to zeroth index. तो यहाँ से मेरे को जीरोथ इंडेक्स तक जाना है, तो इसके लिए मैं एक लूप लगा सकता हूँ। कहाँ से चलेगा लूप? एन माइनस टू वाले इंडेक्स से चलेगा और कहाँ तक जाएगा? ग्रेटर इक्वल टू जीरो तक जाएगा। और हर बार ये लूप क्या होगा, एक एक वैल्यू से रिड्यूस होता जाएगा। इस तरीके से मैं एक लूप लगा सकता हूँ, ठीक है। और मेरे को चेक क्या करना था, मैं चेक कर रहा था क्या मेरा ये एक जंप लेके मैं अपने फ्लैग तक पहुंच पा रहा हूं या नहीं पहुंच पा रहा, यही चेक करना था। ये मैं कैसे चेक करूंगा? करंटली मैं कौन से इंडेक्स पे हूँ? आठवें इंडेक्स पे। आठवें इंडेक्स से मैं कितनी मैक्सिमम जंप ले सकता हूँ? एक जंप ले सकता हूँ। तो ये मैं मैक्सिमम कौन से इंडेक्स पे पहुंच पा रहा हूँ? नौवें इंडेक्स पे पहुंच सकता हूँ, क्योंकि मैं ऑलरेडी आठवें इंडेक्स पे हूँ और एक जंप ले रहा हूँ। तो आठ प्लस एक कितना हो गया? नौ, यानी कि नौवें इंडेक्स पे मैं पहुंच रहा हूँ। और मेरा जो फिनिश लाइन है वो क्या है अभी? नाइन ही तो है। लास्ट इंडेक्स तो करंटली मेरा नाइन है, मैं नाइन तक पहुंच पा रहा हूँ। और अगर मैं पहुंच जाता हूं तो मैं क्या करता हूं, अपने फ्लैग को अपडेट करता हूं। तो यानी कि अब ये जो मेरा फ्लैग है ये अपडेट होके यहाँ पे आ जाएगा। और जो मेरी यहाँ पे वैल्यू है, चेक कर रहा हूं मैं एन माइनस टू से चेक कर रहा हूँ, माइनस माइनस होके एक वैल्यू कम हो जाएगी, तो मैं, मैं इस सेवन वाले को चेक करूंगा। तो सेवन वाले इंडेक्स पे मैं ऑलरेडी हूँ, प्लस इसमें कितनी जंप ले पा रहा हूँ, जीरो जंप ले पा रहा हूँ। तो seven plus zero, seven plus zero कितना होता है, सेवन ही होता है। तो सेवन प्लस जीरो सेवन, ये सेवन क्या एट के बराबर है या एट से बड़ा है? क्योंकि एट के बराबर या उससे बड़ा होगा तभी तो मैं यहाँ तक पहुंचूंगा। मैं नहीं पहुंच पा रहा, तो मैं नहीं पहुंच पाऊंगा। मेरे को अपना फ्लैग अभी यहीं रखना है, फ्लैग अपडेट नहीं करना, क्योंकि यही फ्लैग मेरा यही रहेगा, क्योंकि ये, यहाँ तक अगर मैं पहुंचता हूँ तभी आगे जा पाऊंगा। अगर मैं इसको यहाँ कर देता हूँ तो यहाँ से तो रास्ता ही नहीं है आगे जाने का, तो इसलिए यहाँ पे अपडेट नहीं होगा ये। और बस मैं अपनी वैल्यू को आगे बढ़ाऊंगा चेकिंग करने के लिए। तो अभी मेरे पास वैल्यू कितनी आ जाती है यहाँ पे, यहाँ पे मेरे पास वैल्यू आ जाती है सिक्स, सिक्स प्लस जीरो, जो कि अभी भी मेरे को फ्लैग जो हमारी फिनिश लाइन है वो उस वाले इंडेक्स तक नहीं पहुंचा पा रहा। तो हम क्या करेंगे, इसको फिर से आगे बढ़ाएंगे और ऐसे ही ये यहाँ पे चेक होगा वन पे, तो फाइव इंडेक्स है प्लस वन की जंप, तो पाँच और एक छः, छठे इंडेक्स तक मैं इससे मैक्सिमम पहुंच सकता हूँ और छठे इंडेक्स पे मेरा फिनिश लाइन है ही नहीं। तो मेरे को क्या करना है, सिंपली आगे बढ़ जाना है।
आगे मेरे पास मैं फोर्थ इंडेक्स पे हूँ और फोर्थ इंडेक्स से मैं दो जंप लगाऊँगा, तो फोर्थ इंडेक्स से अगर मैं दो जंप लगाऊँगा तो वन एंड टू, फिर मैं छठे इंडेक्स पे पहुँच पाऊँगा। और छठे इंडेक्स पे पहुँचने से मुझे कोई बेनिफिट नहीं है क्योंकि मुझे फिनिश लाइन तो मेरी आठवें इंडेक्स पे है। तो बस इसको फिर से अपडेट करो और चेक करो, तो फोर्थ थर्ड इंडेक्स पे मैं हूँ और चार जंप ले सकता हूँ, तो चार तीन सात हो गया और सात मेरा फिनिश लाइन के बराबर है नहीं है, तो मैं नहीं कर सकता। अब इसको मैं फर्दर अपडेट करूँगा तो मैं पहुँच गया सेकंड इंडेक्स पे। सेकंड इंडेक्स पे मेरी वैल्यू क्या है, मैं सेकंड इंडेक्स पे ऑलरेडी हूँ और जंप ले लेता हूँ वहाँ से सिक्स, तो टोटल मैं कौन से इंडेक्स पे पहुँचूँगा, आठवें इंडेक्स पे, और मेरी फिनिश लाइन क्या है, आठ ही तो है। तो यानी कि यहाँ से मैं डायरेक्ट इस वाले अपनी फिनिश लाइन पे आ सकता हूँ, बिल्कुल आ सकता हूँ। तो अगर मैं आ सकता हूँ तो मेरे को क्या चेंज करनी है, अपनी फिनिश लाइन चेंज करनी है। तो फिनिश लाइन मेरी ये यहाँ से अपडेट हो गई, इधर आ जाएगी, ठीक है। तो ये जो मेरे फिनिश लाइन था इसको मेरे को अपडेट कर देना है। कब करना है, इफ आई की वैल्यू प्लस जो हमारा एरे है उसकी वैल्यू अगर ग्रेटर और इक्वल होती है हमारी किसके, फिनिश लाइन के, थोड़ा स्पेस नहीं है ऐसे लिख देता हूँ, तो मेरी फिनिश लाइन क्या हो जाएगी, अपडेट हो जाएगी। किसके बराबर कर देंगे, करंट आई की वैल्यू के बराबर कर देंगे। आई इंडेक्स रिप्रेजेंट करेगा ना हमारा, तो हमारा सेकंड इंडेक्स टू हो जाएगा हमारा जो फिनिश लाइन है। यहाँ पे इंडेक्स की वैल्यू टू है तो हमारा फिनिश लाइन किसके बराबर हो जाएगी, टू के बराबर हो जाएगी, ठीक है। और अगर मान लो यहाँ पे छः की जगह पे होता सात, तो मेरा हो, हो जाता क्या, seven plus two equals to कितना होता, सात आठ नौ, यानी कि मैं मैक्सिमम नौ जंप ले सकता हूँ, यहाँ से सीधे नौवें इंडेक्स पे पहुँच सकता हूँ। लेकिन पिछ अभी प्रीवियस मेरा फ्लैग कहाँ था, आठवें इंडेक्स पे था, तो आठवें तक तो मैं पहुँच ही रहा हूँ, एट मैक्स है ना, नौ है, नौ का मतलब है मैं आठ जंप भी ले सकता हूँ, सात भी ले सकता हूँ और छः भी ले सकता हूँ, और ऐसे ही और कम कम वन तक मैं ऐसे जा सकता हूँ। मेरा काम हो गया, मैं फिनिश लाइन तक पहुँच पा रहा था। अब ऐसे ही मैं इसके साथ वाले पे चेक करता हूँ, फर्स्ट वाले इंडेक्स पे, क्या मैं फर्स्ट वाले इंडेक्स से सेकंड इंडेक्स पे पहुँच रहा हूँ, तो वन प्लस वन टू होता है और मैं हाँ पहुँच पा रहा हूँ, तो मेरा फिनिश लाइन चेंज हो जाएगी, मैं यहाँ पे आ गया। और ऐसे ही मेरा ये क्या हो जाएगा, जीरोथ इंडेक्स पे, जीरोथ इंडेक्स पे मैं पहुँच पा रहा हूँ फर्स्ट इंडेक्स पे, हाँ zero plus one one, first वाला इंडेक्स आ गया, फर्स्ट वाले इंडेक्स पे मैं पहुँच पा रहा हूँ बिल्कुल, तो मेरा फिनिश लाइन यहाँ पे चेंज हो गया। तो अब मैं आ गया हूँ जीरोथ इंडेक्स पे, और जीरोथ इंडेक्स हमें पता है ऑलरेडी इनिशियली गिवन है कि आप स्टार्ट ही जीरोथ इंडेक्स से कर रहे हो, करोगे। और जीरोथ इंडेक्स पे मैं कह रहा हूँ कि अगर आप जीरोथ इंडेक्स पे हो तो आप फाइनल पे भी पहुँच सकते हो।
यानी कि इस केस में हमें क्या रिटर्न करना है, ट्रू रिटर्न करना है कि आप फाइनल पे पहुंच सकते हो। और अगर ऐसा नहीं होता, हम हमारा जो फ्लैग है इन बिटवीन कहीं बीच में ही वो रुक जाता, आगे बढ़ ही नहीं पाता। मान लो यहाँ पे ज़ीरो जो था, तो ज़ीरो हमारा यहाँ पे क्रॉस किसने करवाया था, इस सिक्स ने करवाया था। सिक्स की वजह से ही तो हम आठवें इंडेक्स पे डायरेक्ट जंप करके पहुंच पा रहे थे। अगर यहाँ पे सिक्स की जगह पे फाइव भी होता तो फिर से ये हमें कहाँ पे पहुंचाता, सेवन्थ इंडेक्स पे पहुंचाता। पाँच और दो सात, सेवन्थ इंडेक्स, और सेवन्थ के बाद हम पहुंच ही नहीं पाते, तो हमारा फ्लैग कहाँ अटक जाता, हमारा फ्लैग यहीं यहीं अटक जाता हमारे इस वाले आठवें इंडेक्स पे, और वो जीरो पे आ ही नहीं पाता। यानी कि जीरो से कोई पाथ हमें मिलता ही नहीं आगे पहुंचने का फाइनल इंडेक्स पे या हमारी फिनिश लाइन तक। फिनिश लाइन तक पहुंचेंगे तभी फाइनल पे पहुंचेंगे, नहीं पहुंच पा रहे। तो बस यही था हमारा कोड। अब इसको एक्चुअल कोड पे देख लो, ये रहा, ठीक है। मैंने क्या किया, फिनिश लाइन ली और उसको नम डॉट साइज से के बराबर कर दिया, num dot size minus one, यानी कि लास्ट वाले इंडेक्स पे। एक मिनट, डायग्राम नीचे लिया था। तो हमने क्या किया था, हमने फिनिश लाइन ली थी, फिनिश लाइन को हमने num dot size minus one, यानी कि हमारा number dot size minus one ये लास्ट इंडेक्स होगा, ये हमारी फिनिश लाइन हो गई, ये हमने यहाँ पे लगा दी। और हमने चेकिंग करना स्टार्ट कर दिया कौन सा, लास्ट सेकंड इंडेक्स से। तो हमारा जो ये चेकिंग स्टार्ट हुई थी वो हमारी आठवें इंडेक्स से हुई थी, है ना। तो ये कैसे मिलेगा, साइज माइनस टू से मिल जाएगा, क्योंकि माइनस वन तो हमारा लास्ट होता है और लास्ट सेकंड हमारा माइनस टू करने पे होता है। और ऐसे हमें चेक करते हुए जाना है। यहाँ से हमने आठवें इंडेक्स के लिए चेक किया था, फिर सेवन के लिए, सिक्स के लिए, फाइव के लिए, ऐसे हम करते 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 जीरोथ इंडेक्स पे पहुंच रहे थे। तो वही हमने यहाँ पे लूप के अंदर लिख दिया कि हमें ऐसे यहाँ से स्टार्ट करना है और जीरो तक जाना है, माइनस माइनस करते रहेंगे लूप के अंदर। अब हम हमारा इंडेक्स कैसे आ रहा था, हमारा इंडेक्स आ रहा था उस वाली वैल्यू को पकड़ो, जैसे सिक्स को पकड़ लिया और उसके बाद आई की वैल्यू, आई की वैल्यू क्या है हमारी, ये टू, छः और दो आठ, यानी कि यहाँ से मैं जंप करके आठवें इंडेक्स तक पहुंच सकता हूं। और वो अगर हमारा ग्रेटर और इक्वल टू हो जाता है फिनिश लाइन से, मतलब फिनिश लाइन से भी आगे तक कूद सकते हो यहाँ से। अगर मैं होता यहाँ पे, यहाँ पे सेवन होता तो क्या होता, सात और दो नौ, यानी कि आप सीधा यहाँ पे कूद सकते थे। हमारी फिनिश लाइन कहाँ पे आ गई थी, हमारी फिनिश लाइन यहाँ पे थी ना आठवें इंडेक्स पे, तो यानी कि आप यहाँ से डायरेक्ट इतना इससे भी आगे कूद सकते हो। लेकिन हमने तो देखा ना एट मैक्स वैल्यू है ये, हम सिक्स भी तो ले सकते हैं। अगर यहाँ पे सेवन होता तो आप सिक्स भी कूद सकते हो, फाइव भी, फोर भी, तो इस तरीके से। इसलिए हमने यहाँ पे ग्रेटर इक्वल टू रखा है। और जैसे जैसे हम हमें मिलता रहेगा कि हम यहाँ से आगे जा सकते हैं, हमारा फ्लैग फिनिश लाइन क्या होती है वो भी अपडेट होती रहती है, तो यहाँ पे हमने फिनिश लाइन को अपडेट कर दिया। और अगर एट दी एंड पे हमारा फिनिश लाइन, जो हमारी फिनिश लाइन है वो अगर जीरोथ इंडेक्स पे पहुंच जाती है तो यानी कि हम हम यहाँ से फाइनल इंडेक्स पे पहुंच सकते हैं। तो अब बात कर लेते हैं इसकी टाइम कॉम्प्लेक्सिटी की। तो टाइम कॉम्प्लेक्सिटी में।
हम देख सकते हैं हमने सिर्फ एक यूज किया है फॉर लूप। फॉर लूप कहाँ से आइटरेट होना स्टार्ट हो रहा है, एन माइनस टू से लेके जीरो तक, और कोई काम नहीं चल रहा, नेस्टेड लूप नहीं है, रिकर्सिव कॉल नहीं है हमारे पास, कुछ भी नहीं है। सिर्फ हमारे पास एक प्लेन लूप है जो कि ऑर्डर ऑफ एन टाइम ले रहा है, ठीक है, ऑर्डर ऑफ एन टाइम ले रहा है हमारा टाइम कॉम्प्लेक्सिटी में। और स्पेस की बात करें तो हमने कोई एरे वगैरह कुछ डिक्लेयर नहीं किया हुआ, तो हमारी जो टाइम कॉम्प्लेक्सिटी यहाँ पे बनती है वो बनती है ऑर्डर ऑफ एन की। तो हमारा टाइम कॉम्प्लेक्सिटी कितना हो गया यहाँ पे, तो टाइम कॉम्प्लेक्सिटी है हमारी ऑर्डर ऑफ एन, और स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी हमारी हो जाती है यहाँ पे order of one. I hope you understood this question very well and next video में हम इसका रिकर्सिव पार्ट भी देखेंगे। तो तब तक के लिए please like, share and subscribe the channel and thank you for watching this video.